हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल स्टडी रूप एजुकेशन में स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम chhattisgarh shikshak bharti के लिए मैथ्स के महत्वपूर्ण टॉपिक आयतन पर आधारित प्रश्नों को देखेंगे। इस वीडियो में हम केवल बेसिक लेवल के प्रश्नों को देखेंगे जो कि आपके डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड होते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हमारा प्रश्न है, छः सेंटीमीटर भुजा वाले एक घन का आयतन, संपूर्ण पृष्ठ, विकर्ण ज्ञात करना है। इस वीडियो में हमने किसी भी टॉपिक पर जो भी आपके प्रश्न होते हैं बेसिक लेवल के, उन सभी को शामिल किया है। इस प्रश्न में आपको सबसे पहले आयतन फाइंड करना है, फिर संपूर्ण पृष्ठ और अंत में फाइंड करना है विकर्ण। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला हम बनाते हैं घन। घन एक ऐसी आकृति होती है जिनके, जिसमें छह फलक होते हैं और सभी फलकों की भुजा की लंबाई बराबर होती है। इस प्रश्न में भुजा की लंबाई छः दी गई है, अर्थात इसकी लंबाई छः है, इसकी भी लंबाई छः है। जो भी आप भुजा लोगे उन सभी की लंबाई छः है, तो यह घन का निर्माण करता है। चलिए देखते हैं इसका फार्मूला क्या होगा। सबसे पहले अगर आप आयतन की बात करो तो आयतन होता है ए क्यूब। यहाँ पर ए क्यूब आपका आयतन होता है। यहाँ पर ए जो है आपकी भुजा है, भुजा का अगर आप क्यूब करोगे तो आपको मिल जाएगा इसका आयतन क्या होगा। छः का क्यूब का मतलब होता है छः को आपको तीन बार गुणा करना है, तो इसको तीन बार गुणा करने से आपको मिलेगा दो सौ सोलह। तो इसका आयतन होगा आपका दो सौ सोलह। दूसरा इसमें ज्ञात करना है आपको संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल। संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल मतलब इसकी अगर एक फलक की ल-, एक फलक का क्षेत्रफल ज्ञात करो तो एक फलक का क्षेत्रफल होता है भुजा गुणित भुजा, तो ये हुआ एक फलक का। इसी प्रकार फलकों की संख्या होती है छः, तो आपका अगर इसके शॉर्ट में फार्मूला देखोगे तो इसका फार्मूला होता है सिक्स इंटू ए स्क्वायर। इसका फार्मूला है सिक्स इंटू ए स्क्वायर। यहाँ पर आपको ए के जगह रखना है, ए भुजा की लंबाई है तो ए का आपको स्क्वायर करना है, तो ये हुआ सिक्स का स्क्वायर। तो सिक्स को आपको थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करना है, तो यहाँ पर आपको फिर आंसर मिल जाएगा। यहाँ पर इसका संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल भी आपका आएगा दो सौ सोलह। अगला है विकर्ण। विकर्ण के लिए आपका डायरेक्ट फार्मूला होता है, इसका फार्मूला होता है रूट थ्री इंटू ए। यहाँ पर ए जो है वह भुजा की लंबाई है, इसका फार्मूला आप डायरेक्ट याद रख सकते हो रूट थ्री इंटू ए। यहाँ पर ए जो है भुजा की लंबाई है, तो इसका आंसर होगा सिक्स रूट थ्री। यहाँ पर ए के जगह सिक्स रख देंगे तो आपको मिल जाएगा इसके विकर्ण की लंबाई। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है घनाभ पर आधारित। एक घनाभ की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः छः सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर और दो सेंटीमीटर है। आपको घनाभ का आयतन, संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम घनाभ बना लेते हैं। ये है आपका घनाभ। घन और घनाभ में केवल एक ही अंतर होता है कि घन में सभी भुजाओं की संख्या बराबर होती है, जबकि घनाभ में इसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई अलग-अलग होती है।
इसका सबसे पहले हम लिख लेते हैं, इसमें आपका लंबाई दिया गया है छः सेंटीमीटर, इसकी चौड़ाई दी गई है बी जिसका मान है आपका पाँच सेंटीमीटर और इसकी ऊंचाई है दो सेंटीमीटर। ये डाटा आपको प्रश्न में दिया गया है। आपको सबसे पहले आयतन ज्ञात करना है। आयतन को वी से रिप्रेजेंट किया जाता है। आयतन होता है लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई। अगर आप तीनों को गुणा कर दोगे तो आपको आयतन मिल जाएगा। इसे मल्टीप्लाई कर लेते हैं। सबसे पहले लंबाई है छः, इसकी चौड़ाई है पाँच और इसकी ऊंचाई है दो। जब आप इसे गुणा कर दोगे तो आपको मिलेगा साठ। तो इसका आयतन हुआ आपका साठ। इसके बाद अगला फाइंड करते हैं संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल। संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल का फार्मूला होता है जिसे आपको याद रखना है two into L B plus B H plus H L. ये आपका फार्मूला होता है। यहाँ पर आपको वैल्यू पुट करते जाना है। सबसे पहले टू को बाहर लिख देंगे, एल और बी को मल्टीप्लाई करके लिखना है आपको। तो एल और बी को जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको मिलेगा तीस। अगला बी और एच है, तो बी और एच को मल्टीप्लाई करने पर आपको मिलेगा टेन, प्लस एच और एल है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर आपको मिलेगा ट्वेल्व। अब इसे जोड़ देते हैं, जोड़ने पर आपको मिलेगा ये फिफ्टी टू, और फिफ्टी टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा एक सौ चार। तो ये हुआ इसके संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल। केवल आपको फार्मूला याद रखना है, फिर उसके बाद आपको सॉल्व करना है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, एक बेलन की त्रिज्या सात सेंटीमीटर और उसकी ऊंचाई चौदह सेंटीमीटर है। आपको बेलन के वक्र पृष्ठ, संपूर्ण पृष्ठ और आयतन ज्ञात करना है। चलिए देखते हैं। एक बेलन, बेलन की आकृति कुछ इस प्रकार होती है। इसकी त्रिज्या आपको दी गई है, तो नीचे वाले हिस्से का त्रिज्या लेते हैं। यह दी गई है सात सेंटीमीटर और इसकी ऊंचाई दी गई है चौदह सेंटीमीटर, यह इसकी ऊंचाई होती है। हम सबसे पहले आयतन ज्ञात करते हैं। तो बेलन का आयतन होता है pi R square into H. यहाँ पर आर त्रिज्या होती है जबकि एच ऊंचाई होती है और पाई का मान आपको रखना है बाईस बटा सात। चलिए रखते हैं। सबसे पहले पाई का मान बाईस बटा सात गुणित ये आपका त्रिज्या आर का मान दिया गया है सात, तो यहाँ पर सात का स्क्वायर लिखना है, अर्थात सात को दो बार गुणा कर देंगे। इसके बाद आपको एच लिखना है, एच दिया गया है चौदह। यहाँ से सात से सात को कटा देंगे। उसके बाद आपको ऊपर में मिलेगा बाईस गुणा सात गुणा चौदह। इन तीनों को गुणा कर दोगे तो आपको मिल जाएगा कि बेलन का आयतन कितना होगा। चलिए अगला देखते हैं बेलन का वक्र पृष्ठ। बेलन का वक्र पृष्ठ का मतलब होता है इसके जो वक्री हिस्सा है उसका आपको क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो इसका फार्मूला होता है, सबसे पहले हम परिधि लिख लेंगे। परिधि होता है टू पाई आर, इसे एच के परिप्रेक्ष्य में लेंगे तो इसका फार्मूला होता है two pi R into H. ये आपका वक्री पृष्ठ है। पाई के जगह आपको रखना है बाईस बटा सात गुणा आर का मान रखना है सात और एच का मान रखना है चौदह। इसे कट कर देते हैं। फिर आपका जो बचा उसे मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपको इसका वक्री पृष्ठ पता चल जाएगा।
इसके बाद अगला है आपका संपूर्ण पृष्ठ। तो वक्री पृष्ठ में ही आपको ऊपर और नीचे का जो वृत्त है उसका क्षेत्रफल को ऐड करना रहता है, फिर आपको आंसर मिल जाएगा। अगर हम संपूर्ण पृष्ठ की बात करें तो संपूर्ण पृष्ठ होता है two pi r into h plus two pi r square. यहाँ पर आर का मान जो है वह सात लेना है और एच का मान आपको चौदह लेना है। तो इस प्रकार सॉल्व करोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। पाई का मान आपको लेना है बाईस बटा सात। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन शंकु पर आधारित है। शंकु की आकृति कुछ इस प्रकार होती है। शंकु की अगर हम त्रिज्या की बात करें तो त्रिज्या तीन सेंटीमीटर दी गई है, जबकि इसकी ऊंचाई दी गई है एच जो कि चार सेंटीमीटर है। हमको पूछा है कि वक्र पृष्ठ, आयतन और संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होगा। सबसे पहले हम निकालते हैं तिर्यक ऊंचाई, जो एल होता है उसे तिर्यक ऊंचाई कहते हैं। यह आपका कुछ इस प्रकार की आकृति बनेगी जिसमें आपको कर्ण को ज्ञात करना है। कर्ण का फार्मूला होता है पाइथागोरस प्रमेय से कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग। लंब आपका चार दिया गया है तो चार का वर्ग लेना है और आधार तीन दिया गया है तो तीन का वर्ग लेना है। एल स्क्वायर इक्वल टू ये आपका सिक्सटीन होगा और ये होगा आपका nine. L square equal to इसे ऐड कर देंगे तो पच्चीस मिलेगा और ये जो स्क्वायर है इसको अगर रूट ले लेंगे तो ये हो जाएगा पाँच। तो हमें एल का मान जो तिर्यक ऊंचाई है वो मिला पाँच। अब आपको आगे फाइंड करना है कि इसका वक्री पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होगा। तो वक्री पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात करने का फार्मूला होता है पाई आर इंटू एल. इस फार्मूले को आपको याद रखना है। शंकु का वक्री पृष्ठ का जो क्षेत्रफल होता है उसे ज्ञात करने का तरीका है पाई आर इंटू एल. पाई का मान होता है बाईस बटा सात, आर का मान है तीन और एल का मान आपको लेना है पाँच। को आपको गुणा कर देना है और अंत में सात से हम भाग कर देंगे तो हमें आंसर मिल जाएगा। चलिए अगला देखते हैं कि इसका आयतन आपको किस प्रकार फाइंड करना है। आयतन के लिए जो फार्मूला होता है उसे आपको याद रखना है। इसका फार्मूला होता है one by three pi r square into h. यहाँ पर वन बाई थ्री लिख लेंगे। पाई के जगह आपको लिखना है बाईस बटा सात, आर के जगह आपको लिखना है तीन गुणा तीन, यहाँ पर आर का वर्ग है और एच के जगह लिखना है आपको चार। इस फार्मूले को यूज़ करके आप इसको सॉल्व कर सकते हो। यहाँ थ्री से थ्री कट कर लेते हैं, उसके बाद आपको फिर से इन तीनों को गुणा कर देना है और सात से भाग करने पर आपको आंसर मिल जाएगा। अगला है संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल। तो संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए आपको सबसे पहले वक्री पृष्ठ का क्षेत्रफल लिखना है। वक्री पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है पाई आर इंटू एल. यह वक्री पृष्ठ के साथ साथ जो नीचे का वृत्त है उसका भी क्षेत्रफल को आपको इसमें जोड़ना रहता है। तो नीचे का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर. तो ये हुआ संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल। यहाँ पर आपको वैल्यू रखना है, इसके जगह बाईस बटा सात, आर के जगह रखना है तीन, एल के जगह आपको तिर्यक ऊंचाई लेना है जो कि हमने पाँच निकाला। इस प्रकार आप वैल्यू पुट कर दोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा।
अगला है गोला, जिसकी त्रिज्या आपको दी गई है तीन सेंटीमीटर। यहाँ पर इसकी त्रिज्या है तीन सेंटीमीटर। आपको सबसे पहले गोले का आयतन ज्ञात करना है। गोले के आयतन का सूत्र होता है चार बटा तीन पाई आर क्यूब। यहाँ पर आपको पाई के जगह रखना है बाईस बटा सात और आर का वैल्यू आपका तीन दिया गया है तो तीन का क्यूब लेना है। इसके बाद आप इसे सॉल्व करोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। अगला आपको वक्र पृष्ठ ज्ञात करना है, तो इस वक्र पृष्ठ का फार्मूला में अगर आप रखोगे पाई आर स्क्वायर, तो यहाँ पर फोर के जगह फोर रख देंगे, पाई के जगह ट्वेंटी टू बाई सेवन और आर के जगह तीन का वर्ग। इसे सॉल्व करोगे तो आपको गोले का वक्र पृष्ठ ज्ञात हो जाएगा। तो ये हुआ आयतन पर आधारित कुछ बेसिक प्रश्न। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हुई तो वीडियो को लाइक कीजिए और साथ ही ऐसे और वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।